नमस्कार दोस्तों, mamtakirasoi में आपका स्वागत है। आज बनाएंगे बहुत ही कुरकुरे पकौड़े और ये पकौड़े हम बनाएंगे बिना बेसन के। तो चलिए देखते हैं ये पकौड़े कैसे बनते हैं। और ये पकौड़ों की रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। यहाँ पे देखिए मैंने ली है जो उड़द की धुली दाल है वो और chawal, दोनों बराबर मात्रा में लेंगे, chawal और उड़द की दाल। दोनों चीज़ों को मैंने दो घंटे पहले पानी में भिगा लिया था। आपके पास टाइम है तो आप ओवरनाइट भी इसे सोख करके रख सकते हैं। अब मैं क्या करूँगी, इसका पानी निकाल दूँगी, यानी एक साइड में कर दूँगी और उसके बाद इन दोनों चीज़ों को मिक्सर जार में डाल के अच्छे से महीन पीस लूँगी। आपको इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। अगर ये ना पीसे तो एक से दो चम्मच पानी का यूज़ कर सकते हैं। तो पीस के मिलते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने एकदम बारीक इसे पीस लिया है। ये देखिए इस तरीके से पीस लेना है आपको। इस पकौड़ों में chawal है तो पकौड़े बहुत ही ज़्यादा कुरकुरे और क्रिस्पी बनते हैं। जब घर में मेहमान आते हैं तो हम सोचते हैं कि बेसन नहीं है तो पकौड़े कैसे बनाएं, पर बिना बेसन के भी आप एकदम कुरकुरे और क्रिस्पी स्वादिष्ट पकौड़े बना के तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए बातों ही बातों में जो दाल और chawal था वो मैंने पीस लिया है। ये देखिए बहुत ही महीन पेस्ट बनाया है और मैंने एक से दो चम्मच पानी का यूज़ किया था, टीस्पून से डाला। और अब हम डालेंगे इसमें थोड़े से मसाले। रेसिपी को चटपटा बनाना है तो मसालों का यूज़ तो करना ही पड़ेगा। तो मैंने थोड़ा सा नमक डाला है। उसके बाद मैंने डाल दिया है गरम मसाला पाउडर, बहुत थोड़े थोड़े से मसाले हैं। उसके बाद मैंने थोड़ा सा धनिया पाउडर डाला है और यहाँ पे डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर। लाल मिर्च कम डाल रही हूँ क्योंकि मुझे हरी मिर्च का भी यूज इसमें करना है। पकौड़ों में हरी मिर्च का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। और अब मैंने हल्दी भी डाल दिया है। अब डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला, या तो आप चाट मसाला डाल दें या थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाल दें। इसे खट्टा बनाने के लिए हल्का सा चटपटा हो जाता है ये पकौड़ा। और सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से पहले इस तरीके से मिला लेंगे। ये देखिए, तो ये बिना बेसन के पकौड़े जब आप बनाएंगे ना तो आप बेसन वाले पकौड़ों को भूल जाएंगे। ये पकौड़े बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं, यकीन मानिए। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, उसके बाद आप जान पाएंगे कि ये पकौड़े कितने टेस्टी लगते हैं। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ एक प्याज डाल देते हैं और इसे डालने के बाद एक बारीक कटा हुआ टमाटर भी डाल देंगे। टमाटर का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, पर अगर टमाटर आप नहीं पसंद करते हैं तो स्किप कर सकते हैं। उसके बाद मैंने थोड़ी सी मटर डाली है। आजकल मटर का सीज़न है, मटर ऑप्शनल है, आपके पास हो तो डाल दें। उसके बाद मैंने हरी मिर्च डाल दी है दो से तीन और बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल दिया है। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिला लेंगे। तो ये देखिए आराम से मिला लेते हैं। अगर यहाँ पे आपका जो बेटर है बहुत ज़्यादा पतला हो गया है तो आप इसमें थोड़ा सा सूजी या फिर थोड़ा सा बेसन का यूज़ कर सकते हैं। और ये बैटर ज़्यादा थिक है तो थोड़ा सा पानी डाल दें, एक से दो चम्मच। ये देखिए यहाँ पे बैटर जो है मैंने बिल्कुल परफेक्ट बनाया है। तो यहाँ पे ना पानी डालने की ज़रूरत है ना सूजी बेसन। तो ये देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब चलते हैं गैस की तरफ।
तो यहाँ पे देखिए मैंने रखी है कढ़ाई और कढ़ाई में डाल देंगे तेल। मैंने यहाँ पे सरसों का तेल का यूज़ किया है क्योंकि पकौड़े, अचार, ये सारी चीज़ें सरसों के तेल में बहुत टेस्टी बनते हैं। आप जो भी कुकिंग ऑयल यूज़ करते हैं उसे ले सकते हैं। और ये देखिए इस तरीके से हाथों से मैं डाल रही हूँ। अगर आपको डर है कि हाथ जल सकते हैं और आप कुकिंग में परफेक्ट नहीं हैं तो आप चम्मच से भी ये प्रोसेस कर सकते हैं। ये देखिए जैसे ही एक साइड से थोड़ा सा हो जाएगा ना, हम इसे इस तरीके से पलट देंगे और अलट पलट के दोनों तरफ से अच्छे से सेकेंगे। तो ये देखिए फ्राई कर रही हूँ मैं अच्छे से इसे और आप पकौड़ों का कलर देख पा रहे होंगे, बहुत ही लाजवाब बने हैं। और ये देखिए मैंने निकाल लिए हैं इसे प्लेट पे और सेम प्रोसेस से जो बाकी के पकौड़े हैं ना, हम तल के तैयार कर लेंगे। ये देखिए दूसरा बैच भी मैंने अलट पलट के अच्छे से ब्राउन होने तक, इसे एकदम क्रिस्पी होने तक मैंने इसे फ्राई किया है। गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम पे रखा है। जब एक बार ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तो आप गैस की फ्लेम को मीडियम कर दें। तो ये देखिए बहुत ही कुरकुरे होते हैं, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और मैंने यहाँ पे सर्व कर लिया है टोमेटो केचप के साथ। आप चाहें तो इसे धनिए की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये देखिए अंदर से एकदम सॉफ्ट और बाहर से एकदम क्रिस्पी, बहुत ही लाजवाब हैं। मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बाय बाय दोस्तों।